Hey guys, welcome back to my YouTube channel YONEEK Classes. तो आज हम देखेंगे, जैसे कि आप सभी बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे थे किस चीज़ को लेकर, AFPS का जो आपका टाइम टेबल था उसको लेकर बहुत डिमांड आ रही थी कि AFPS यानी कि आर्मी स्कूल के लिए जो SOSE में आप सभी क्या करने वाले हैं, entrance exam देने वाले हैं, वो भी Class 9th, ठीक है, ये Class 9th के लिए है। Class 9th में जो आप देने वाले हैं एग्ज़ाम AFPS को लेकर, तो उसको लेकर बहुत ज़्यादा आप सभी डिमांड कर रहे थे। क्या डिमांड कर रहे थे कि जो टाइम टेबल है उसके लिए भी मैं आप सभी को एक थोड़ा सा बताऊं। तो जैसे कि मैंने STEM वाले स्टूडेंट्स को भी यही बताया था कि टाइम टेबल का मतलब ये नहीं है कि मैं आप सभी को ये कहूँगी कि आप सभी क्या करें, सुबह इतने बजे उठें, फिर उसके बाद आप थोड़ी जो भी अपनी एक्सरसाइज वगैरह करते हैं वो करें, फिर उसके बाद आप खाने का टाइम ये होगा, ठीक है, पढ़ने का टाइम ये होगा, फिर उसके बाद आपको ये करना है, ये करना है, इतने टाइम पर ये करना है, ऐसा कुछ नहीं बताऊंगी, ठीक है। यानी कि सोने, उठने उठने बैठने, ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये हमें स्वतंत्रता प्राप्त है उस चीज़ को लेकर, ठीक है, हमें फ्रीडम है कि हम खुद इन चीज़ों को कर सकते हैं। तो इसलिए उसको हम क्या, अगर मैं कह भी दूँ साढ़े सात से साढ़े आठ बजे तक आपको पढ़ाई करनी है और उसके बाद आप दस मिनट का रेस्ट लीजिए और फिर आपको ये सब्जेक्ट पढ़ना है, तो हो सकता है उस टाइम पे आपको वो सब्जेक्ट पढ़ने का मन ही ना करे, तो फिर क्या होगा, पढ़ाई नहीं होगी ना। तो इसलिए इन चीज़ों में आप क्या करेंगे, अपना टाइम वेस्ट करेंगे। चाहे आप खुद एक जो टाइम टेबल है खुद बनाकर देख लीजिए, टाइम टेबल कभी भी सक्सेसफुल नहीं होता है। तो यहाँ पर मैं जो टाइम टेबल बताऊंगी वो बिल्कुल सच्चा टाइम टेबल बताऊंगी, यानी कि टाइम टेबल का मतलब ये नहीं है कि मैं एज इट इज़ टाइम बताऊंगी कि इतने से लेकर इतने तक आपको ये ये करना, नहीं। यहाँ पर टाइम टेबल बताने का मतलब ये है आप सभी के लिए कि मैं आप सभी को ये बताऊंगी कि आप सभी क्या करेंगे, आप सभी जो हैं क्या करेंगे कि इस दिन आपको क्या पढ़ना है, कितने चैप्टर कंप्लीट करने हैं, ये ड्यूटी मेरी है आप सभी को इस वीडियो में बताने की। तो अगर आप वैसे वाला टाइम टेबल सोच रहे हैं तो वो वीडियो नहीं है, ठीक है, आप समझ चुके होंगे, यानी कि अपना सिलेबस कैसे कंप्लीट करें अपने एग्जाम डेट से पहले। तो आपकी जो एग्ज़ाम डेट है वो कब की है, सबसे पहली बात तो ये आ जाती है, यानी कि आपका एग्ज़ाम कब है। आपका एग्ज़ाम 26 मार्च को है, ठीक है, 26 मार्च को आपका एग्ज़ाम है। तो अब अगर देखिए आज 1 मार्च हो चुकी है, तो शायद मैं कल तक आप सभी के लिए वीडियो डाल दूंगी। तो 2 मार्च से आप सभी अपनी पढ़ाई करनी स्टार्ट करेंगे, तो इसका मतलब टोटल 25 डेज आप सभी के पास हैं, समझ गए हैं। तो देखिए, तो यहाँ पर आप सभी के पास एक बहुत बड़ी दिक्कत क्या आ जाती है, और इसे मैं रफ कर देती हूँ सब कुछ रफ कर, एक मिनट। तो यहाँ पर दिक्कत क्या आ जाती है आप सभी के पास कि जो AFPS है उसका जो आपका ये सिलेबस है बहुत ही ज़्यादा, या कहें आ, सारे जितने भी आपके डोमेन्स हैं उन सब में से भी सबसे ज़्यादा जो है AFPS का सिलेबस रखा गया है। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग आप सभी की जो SST है वो भी आएगी, सोशल स्टडीज़ जो है वो भी आएगा आपका, ठीक है।
और इसके साथ साथ आपके जो इंग्लिश है वो भी आ रही है, ठीक है। इंग्लिश की ग्रामर की यहाँ पर बात हो रही है, आपको समझना है, ठीक है। लिटरेचर तो आती नहीं है। और फिर आपका जो यहाँ पर क्या क्या आ रहा है, आपका यहाँ पर मैथ भी आ रहा है, ठीक है। और फिर इसमें एसएसटी के प्लस कर लो जीके, जो आपके जर्नल नॉलेज है वो भी आएगी, यानी करंट वाले जो क्वेश्चन है वो भी आएंगे। तो एसएसटी में आपको अपनी पूरी की पूरी एट्थ क्लास की जो सोशल साइंस की जो बुक्स हैं वो रीड करनी पड़ेंगी एनसीईआरटी की, ठीक है। और करंट की हम कुछ बता नहीं सकते, उसके लिए आपको न्यूज़पेपर वगैरह रीड करने पड़ेंगे। न्यूज़पेपर में भी फालतू की न्यूज़ नहीं रीड करनी है, आपको जो आजकल कुछ अच्छी चीज़ हो रही है, ठीक है, वो चीज़ें देखनी है कि क्या चीज़ एग्ज़ाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण है, या फिर कोई भी आप यूट्यूब चैनल देख सकते हैं जिसमें करंट अफेयर्स करवाई जाए। और मेरा मानना है कि आप करंट अफेयर्स पे इतना ज़्यादा ध्यान ना दें, बस आपको ये ध्यान रखना अभी कौन से जो ये मिनिस्टर वगैरह है वो बने हैं इस तरीके से, ठीक है। और ज़्यादा मत कीजिए इसमें, क्योंकि जितना करेंगे वो बहुत ज़्यादा कम रहता है करंट अफेयर के लिए। तो मेन फोकस आपका वहाँ पर रहना चाहिए जो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर एसएसटी जो है इंपॉर्टेंट है आपकी, इंग्लिश ग्रामर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और मैथमेटिक्स हो गया आपका। अब देखो यहाँ पर कैसे कंप्लीट करोगे आप सिलेबस 25 दिनों में। अगर एसएसटी की बात करूँ, खुद इसकी बुक्स कितनी हैं आपने खुद देखा होगा, इसके जो बुक्स हैं वो आपकी 3 बुक्स लगी हुई हैं, यानी कि आपकी जो 3 बुक्स हैं कौन कौन सी लगी हुई हैं, आपकी जो हिस्ट्री है वो लगी हुई है, ठीक है, सिविक्स हो गई वो लगी हुई है, और इसके साथ साथ आपकी जो ज्योग्राफी है वो लगी हुई है। तो अब इन सबको कैसे कंप्लीट करोगे इतने कम टाइम में? तो मेरी एक अगर सजेशन मानना है तो यहाँ पर ये मानो कि आप यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करो इसके, यानी कि जो चैप्टर्स आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं, तो एसएसटी में केवल वो देखो, ठीक है, क्योंकि एसएसटी में आपकी जो करंट अफेयर है वो भी शामिल है। तो इसलिए ये नहीं मतलब कि पूरी पूरी एसएसटी कर लोगे तो ऐसा नहीं है कि आपके जीके में जो ये आपका पोर्शन रखा गया एसएसटी वाला इसमें पूरे पूरे मार्क्स आ जाएंगे। तो मैंने जो है इसके लिए सोशल साइंस के लिए मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की HUMANITIES वाले स्टूडेंट्स के लिए डाली थी वीडियो, कौन कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट है जहाँ से क्वेश्चन किस टाइप के बनेंगे ये मैंने बताया था, तो उन्हें देखो, ठीक है। और मैं एक वीडियो ऐसे ही लेकर आने वाली हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगी कैसे आप चैप्टर्स को अपने कंप्लीट करो बहुत जल्द, ठीक है। अगर चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना। और वैसे भी काफ़ी स्टूडेंट्स पूछ रहे थे तो इसलिए मेरा बनाने का फ़र्ज़ है, आप सभी अपना सजेशन दे सकते हैं। और साथ ही साथ आप सभी लाइक शेयर कर सकते हो, सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो यहाँ पर जो एक बात आ रही है कि आपको एसएसटी के जो है पूरे के पूरे चैप्टर करना इम्पॉसिबल है, 25 डेज में सारे के सारे चैप्टर करने बैठ भी गए तो आपकी इंग्लिश ग्रामर जो है वो पीछे रह जाएगी या फिर मैथमेटिक्स पीछे रह जाएगा। तो इसलिए एसएसटी में बस आपको वही चीज़ें करनी है जो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। और थोड़ा ध्यान रखना है कि जब आप एनसीईआरटी रीड करते हो तो उसमें आपके जो बॉक्स वाले जो बॉक्स में आपको कुछ लिखा हुआ मिलता है उसे रीड करो, जो भी चीज़ हाईलाइट है उसे पढ़ो, तो वो इंपॉर्टेंट होता है। डेफिनेशन वगैरह हो गए, एग्जाम्पल वगैरह हो गए, वो इंपॉर्टेंट होते हैं। और जो चैप्टर्स मैंने आपको बताए थे, जैसे कि फ्रीडम के लिए मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन वाला जो चैप्टर है, एंड नेशनल मूवमेंट वाला जो चैप्टर हो गया आपका, इस टाइप के मैंने जितने भी आपको इंपॉर्टेंट चैप्टर बताए थे वो आपको करने बहुत ज़रूरी हैं। और हो सकता है कि आप सभी ने अभी तक, क्योंकि एट्थ क्लास में हो आप सभी और आपने अभी तक अपनी बुक्स तो रीड की ही होंगी, क्योंकि आपको पता होगा कि आप एस एस सी में एग्जाम देने वाले हैं, नहीं की है फिर भी आप इंपॉर्टेंट चैप्टर करने स्टार्ट कर दो, ठीक है। और की है तो इससे फ़ायदा ये होगा कि आपको पता ही होगा कि इस चैप्टर में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, उसका रिवीजन करना स्टार्ट कर दो। तो यहाँ पर बस यही बात है कि आपको सोशल साइंस के लिए बस ये स्ट्रेटेजी फॉलो करनी पड़ेगी। आपको अभी तक ही पता चल गया होगा कि क्या चीज़ इंपॉर्टेंट होती है एग्जाम में, क्या चीज़ें आ सकती है, क्या चीज़ें नहीं आ सकती है। नहीं पता है तो उस वीडियो को जरूर देखना जो HUMANITIES वाली वीडियो बनाई है जिसमें मैंने सोशल साइंस के बारे में सब कुछ बताया है, ठीक है। यहाँ पर ये क्लियर हो रहा है हमारा। अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट में आप यही देख रहे हो कितना ज़्यादा जो सिलेबस है आपका ज्योग्राफी का, ज्योग्राफी के जैसे ह्यूमन रिसोर्सेज आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर हो गया है, रिसोर्सेज वाला भी इंपॉर्टेंट है, सेकंड चैप्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। एग्रीकल्चर से एक दो क्वेश्चन आ सकते हैं आपके, तो ये चैप्टर्स आपके इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ मैं आप सभी के लिए वीडियोस तो लेकर आती ही हूँ सोशल साइंस की, तो वो सब कुछ इंपॉर्टेंट है आपका। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करो, सारे का सारा करना इम्पॉसिबल हो जाएगा इस टाइम पर, ठीक है। अब ये जो है आपका, ये भी आपका जो है सिविक्स का है, सिविक्स है यानी कि पॉलिटिकल साइंस है। इसमें से मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको बताए हुए हैं, उस वीडियो को देख लेना और अपना कवर करना स्टार्ट कर दो। यानी कि एसएसटी में आप क्या करोगे, डे जो आप कैसे फिक्स करोगे, एक दिन में आपको एसएसटी का क्या करना पड़ेगा, एक चैप्टर कंप्लीट कर लो, नेक्स्ट डे क्या करोगे आप इंग्लिश ग्रामर ले लो, ठीक है, ऐसे करना है। यानी कि आप कैसे करेंगे एसएसटी और इंग्लिश ग्रामर को कैसे करेंगे, देखो जो मैथ है वो तो डेली करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस की इंपॉर्टेंट जरूरत होती है हमारी एग्जाम में। तो एसएसटी जिस दिन करो उसके साथ मैथमेटिक्स करनी है आपको, ठीक है, समझ रहे हैं आप सभी। और नेक्स्ट डे क्या करो, इस दिन आप एसएसटी का एक चैप्टर कंप्लीट कर लो। नेक्स्ट डे क्या करोगे आप सभी, जो अगला दिन आएगा डे नंबर टू जो होगा उसमें इंग्लिश ग्रामर करनी है आपको, प्लस में मैथ करनी है, मैथ तो करनी ही है। फिर नेक्स्ट डे फिर से एसएसटी कर लो, ठीक है, और फिर इसके साथ मैथमेटिक्स कर लो, इसी टाइप से आपका चलता जाएगा, ठीक है। तो ये रहने वाला है आपका, ऐसे करनी है आपको अपनी तैयारी, ठीक है। मैथ को किस तरीके से आपको डिवाइड करना है ये तो देखना पड़ेगा। और इंग्लिश ग्रामर में आपके जो इंपॉर्टेंट जो भी टॉपिक्स अभी तक कवर हुए, प्रेपर, जो प्रेपरेशन हो गया, ठीक है, नाउन प्रोनाउन एरर वगैरह निकालने, ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी, ठीक है, समझ रहे हैं मेरी बात। अब यहाँ पर ये मैथमेटिक्स के इतने सारे टॉपिक्स है, कैसे कवर करोगे, आपके पास अभी ट्वेंटी फाइव डेज है, ठीक है। यानी कि आम, जैसे कि आप सभी को पता होगा स्टार्टिंग के कुछ चैप्टर ऐसे होते हैं जो बच्चे क्या होते हैं कर ही लेते हैं, या तो जोश जोश में कर लेते हैं, जैसे कि एक्साइटमेंट होती है जब हम नई क्लास में जाते हैं तो हम क्या करते हैं, हम पढ़ना ठीक से स्टार्ट करते हैं, हम सोचते हैं इस क्लास में तो बहुत अच्छा करेंगे, मैं ही टॉप करूँगा।
बहुत बच्चे ऐसे होते हैं वो करते भी हैं, पर हमारे मन में चाहे कैसा भी बच्चा, उसके मन में अच्छे से चीज़ें करने की एक लगन होती है और बच्चा करता भी है। तो इसलिए स्टार्टिंग के कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जो हम बहुत अच्छे से करके आए हुए होते हैं अपने एंड तक। क्लास जब एंड होने वाली है आपकी, तब तक आपने किए होंगे, ठीक है, या फिर आपके टेस्ट वगैरह हुए होंगे तो स्टार्टिंग के चैप्टर आए होंगे आपके, आपने उसमें कवर किए होंगे। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग के चैप्टर जो होते हैं कवर करते ही है बच्चे। तो जो एग्जामिनर होता है उसका ये मानना है कि बच्चा स्टार्टिंग के चैप्टर तो कर ही लेता है, तो वो ज़्यादातर क्वेश्चन कहाँ से पूछता है? ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग से बिल्कुल भी नहीं पूछेगा, स्टार्टिंग से भी पूछेगा, पर लास्ट से ज़्यादातर जो क्वेश्चन है पूछे जाते हैं उससे, ठीक है, मोस्टली। तो इसलिए आपको क्या करना है, अपने ये कुछ दिन जो है आपको क्या करना है, क्योंकि कुछ चैप्टर ऐसे होंगे आपने कि इनमें से ये जो दस चैप्टर मैंने यहाँ पर हाईलाइट किए हैं, इनमें से कुछ चैप्टर ऐसे होंगे जो आपने कई कई बार कर लिए होंगे, यानी कि अब केवल केवल रिवाइज करने होंगे, ठीक है। तो इसलिए आपको क्या करना है, इन चैप्टर को ओनली एंड ओनली एक दिन देना है, यानी कि हर एक चैप्टर को एक दिन देना है। एक दिन ये चैप्टर कर लो चैप्टर वन, अब नेक्स्ट डे सेकंड चैप्टर कर लो, उससे नेक्स्ट डे आप थर्ड चैप्टर कर लो। इस तरीके से टेन चैप्टर कंप्लीट करते करते आपके टोटल जो डेज होंगे वो कितने लग जाएंगे, दस दिन लग जाएंगे। समझना आप मेरी बात। तो दस दिन यहाँ पर चले गए, फिर सोलह दिन बच गए आपके पास। अब सोलह दिन में अब आप अपने आप डिवाइड कर लो, जो मुश्किल चैप्टर लगे उसे दो या तीन दिन दे लो, ठीक है, जो इजी चैप्टर लगे उसे एक दिन दे लो, ठीक है। जैसे कि प्लेइंग विद द नंबर्स जो इजी चैप्टर है आप उसे एक दिन दे लो, और इसके जो एक दो, यानी कि अगर मानो हर चैप्टर आप दो दो दिन में करते हुए आ रहे हो, तो प्लेइंग विद द वर्ड्स जो चैप्टर है आपका, इसे आप एक दिन दे रहे हो, तो यानी कि एक दिन एक्स्ट्रा बच गया, तो आप जो है ये इलेवन चैप्टर जो है इस पर आप क्या कर सकते हो, एक दिन एक्स्ट्रा दे सकते हो, इस तरीके से कर सकते हो। तो यानी कि बहुत टाइम है आपके पास अभी, जैसे कि STEM वाले को भी देखा जाए उनको भी टाइम दिया गया है, पर इसके हिसाब से देखा जाए HUMANITIES वाले को टाइम नहीं दिया गया। तो ऐसा नहीं सोचना कि टाइम नहीं है आपके पास। देखो आप जो एग्ज़ाम देने जा रहे हो वही एग्ज़ाम बहुत सारे बच्चे देने के लिए आएंगे, और जितने बच्चे देने के लिए आ रहे हैं वो भी उसी सिचुएशन से गुजरते हुए आ रहे हैं जिससे आप आए हो। आपको ये मानकर देखना है और आपको ये सोचना है कि उस स्कूल में आपका एडमिशन होना ही चाहिए, ठीक है। ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है आपको, ठीक है। ऐसा ज़्यादा आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, आपको ये नहीं सोचना कैसे होगा कैसे होगा। अगर हम ये सोचते हैं कैसे होगा तो इससे इसके बजाय आप ये क्यों नहीं करके दिखाते, यानी कि आप अपनी प्रैक्टिस क्यों नहीं कर रहे बैठ के, आप ये क्यों सोच रहे हैं कि कैसे होगा, क्या हो पाएगा मुझसे, क्या कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। नहीं भाई, ये चीज़ें अभी सोचने की चीज़ें नहीं हैं। आराम से सोचना अपना एग्जाम देने के बाद। अभी आपको फोकस करना है ओनली एंड ओनली अपनी स्टडी पर। और मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि कैसे स्टडी करनी है आपको। एक दिन एसएसटी लेनी है, प्लस में मैथ लेनी है, मैथ को तो छोड़ना ही नहीं है, ठीक है।
नेक्स्ट डे आपको क्या करना है, इंग्लिश ग्रामर लेना है और प्लस में आपको क्या है, आपकी मैथ करनी है। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आप सभी को बताने वाली हूँ, और वो बात आपकी ये है कि जब आप जो भी आप अपना टॉपिक कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी टॉपिक तो करोगे, उसको टॉपिक को करने के बाद उसके एमसीक्यूज करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। जैसे इंग्लिश ग्रामर का कोई भी टॉपिक आपने समझा तो उसको समझने के बाद जिस टाइप के, जिस स्टैंडर्ड आप एट्थ क्लास में हो तो नाइन्थ नाइन्थ स्टैंडर्ड के आप देने जा रहे हो एग्जाम नाइन्थ का, तो उसमें किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं उसके अकॉर्डिंग, अपने स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग आपको क्या करना पड़ेंगे, एमसीक्यूज करने पड़ेंगे। और ऐसा नहीं है कि आपको कुछ नहीं मिलने वाला है, बहुत कुछ मिल सकता है। सर्च करके देखो गूगल पर, और इसके साथ साथ कोई भी वेबसाइट हो उस पर करके देखो। और इसके साथ साथ आप सभी क्या कर सकते हो, बुक्स वगैरह ले सकते हो, ठीक है, गाइड वगैरह ले सकते हो। बहुत सारे स्कूल होते हैं गवर्नमेंट के जिसमें गाइड लगा देते हैं, तो उसमें भी देख सकते हो आप, ठीक है। तो इसलिए आपको इस तरीके से अपनी जो पढ़ाई है वो कवर करनी है, और ऐसा नहीं समझना कि बहुत ज़्यादा सिलेबस है हमारे पास, नहीं, आपको फोकस करते हुए अच्छे से पढ़ाई करते हुए चलना है और साथ साथ में रिवाइज करते हुए चलना है। ऐसा नहीं करना है कि सब कुछ कर लिया और रिवाइज ही नहीं किया। तो हमारा जो माइंड होता है वो करंट की चीज़ें याद रखता है, यानी कि अभी हमने जस्ट अभी हमने जो भी चीज़ें करी हैं वो हमें ज़्यादा याद रहती हैं, बल्कि एक दो साल पहले जो चीज़ें की होंगी वो हम भूल जाते हैं। तो इसका रीज़न यही होता है, करंट की चीज़ें हमारा माइंड याद रखता है। तो एग्ज़ाम से पहले आपके पास इतना टाइम होना चाहिए, एक या दो दिन आपके पास तो पक्का होने चाहिए जिसमें आप रिवाइज कर सकें अपना पूरा पूरा सिलेबस। और इसके साथ साथ हर दिन जो भी पढ़ो रात को सोते समय रिवाइज करो, तो रिवाइज जरूर करना है, ठीक है। तो ये था आपका टाइम टेबल, स्ट्रेटेजी, कुछ भी कह लो, ठीक है। तो आपको समझाने के लिए सब कुछ मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश किया। आई थिंक आप सभी को समझ में आया होगा। अगर आया हो तो आप सभी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के पास, और Telegram group को ज्वाइन कर सकते हैं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही दिया होगा, अब हमारा ही बोल दिया तो इसका मतलब क्या है, आपका और मेरा, हम दोनों का चैनल है ये। तो जैसे अपने चैनल को सपोर्ट करते हैं, ऐसे हमारे मतलब कि हमारे चैनल आपका और मेरा एक ही है, तो उसे सपोर्ट कीजिए। तो अब जो हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी जो है अपनी पढ़ाई पर फोकस करते रहिए। Thanks for watching.